नमस्कार साथियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे। स्वागत है आप सभी का Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। और हमारी चर्चा का विषय क्या है, आइए आज देखते हैं। हम लोग जो है परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो किस प्रकार कर रहे हैं भाई। Abhipsa के प्लेटफॉर्म में कक्षा 12वीं की भौतिकी के लिए मैं आप लोगों के साथ उपलब्ध हूं। इसके अलावा गणित, रसायन, जीव विज्ञान और, अ, सारे विषयों पर, अंग्रेजी पर, इन सारे विषयों पर और 10वीं बोर्ड के सारे विषयों पर भी आपको Abhipsa के प्लेटफॉर्म में पूरी तैयारी मिल जाएगी। तो इसके लिए हम कर क्या रहे हैं, हमारे एप्लीकेशन पर अगर आप देखेंगे तो एग्जाम सीरीज मिशन 2023 चल रहा है और मिशन, मिशन 2023 में आपको न सिर्फ जो है हमारे एप्लीकेशन में ये वीडियोस नजर आएंगी जो कि आप यूट्यूब पर देख रहे हैं, बल्कि आपको एडिशनल कंटेंट जैसे माइंड मैप, भाई माइंड मैप गजब की चीज़ होती है, पूरा का पूरा चैप्टर आप एक नज़र में रिवाइज कर सकते हैं, जो कि हम लोगों ने स्पेशली आप लोगों के लिए बनाया है। तो हमारे एप्लीकेशन में आइए, ये प्ले स्टोर में आपको मुफ्त में उपलब्ध है। अब अगली बात क्या है भाई, देखिए क्या हो रहा है कि हम लोग जो है, अ, एग्जाम सीरीज तो चला रहे हैं और यहाँ पर आज हमारा नया चैप्टर चालू हो रहा है। ये नया चैप्टर है भूचुंबकत्व एवं चुंबकीय पदार्थ, यानी कि earth magnetism and magnetic material. अब हम जो है थोड़ा ब्लूप्रिंट की बात करेंगे फिर से, जो कि हम हमेशा करते हैं। तो वहां पर ब्लूप्रिंट में जो है चैप्टर 1 था, जहां पर आप लोगों ने स्थिर वैद्युतिकी देखी, विद्युत विभव एवं धारिता देखा और वहां पर आपको 8 नंबर मिल रहे थे। इसके बाद में आप लोगों ने जो है जो दूसरा चैप्टर था जहां पर हम धारा विद्युत से, अ, रूबरू हुए, वहां उस दूसरे चैप्टर में भी आपको 7 नंबर मिले। 8 नंबर के लिए हमारा जो तीसरा यूनिट है उसमें 2, अ, अध्याय आते हैं। पहला है, अ, गतिमान आवेश एवं चुंबकत्व, जो कि इससे पहले हम पढ़ चुके हैं, और उसी का दूसरा हिस्सा है भूचुंबकत्व एवं चुंबकीय पदार्थ। यहाँ पर इन दोनों चैप्टर्स को मिला के कुल मिला के आपको 8 नंबर मिलने वाले हैं, जिसमें से एक प्रश्न आपसे 3 अंक का और दूसरा प्रश्न आपसे 5 अंक का पूछेगा। हम लोगों ने इसकी आधी तैयारी कर ली है। अगर आप लोगों ने शुरुआत से हम मेरी ये वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप एप्लीकेशन में जाइए या फिर प्लेलिस्ट में जाकर यूट्यूब में ही हमारे पिछले वीडियोस देख लीजिए। वैसे आपको डिस्क्रिप्शन में पूरा प्लेलिस्ट और लिंक मिल जाएंगे। तो जब आप ये देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि अब हमको बचे हुए चैप्टर्स की तैयारी करनी है। अभी क्या चल रहा है, अभी चल रहा है fast track, fast track revision series. यहां पर हम पूरे चैप्टर को सरसरी तौर पे एक बार जल्दी से पढ़ लेते हैं। इसके बाद में जो इसी चैप्टर का हिस्सा आएगा दूसरा वाला, वो हो जाएगा पी वाई क्यू। और पी वाई क्यू में हम पूर्व प्रश्न पत्रों की चर्चा करते हैं। हम पहले पूछे जा चुके सवालों को देखकर अपनी तैयारी को जज करते हैं। हम हम ये मान लेते हैं कि अगर परीक्षा में यही प्रश्न पूछा जाए तो हम कितने तैयार हैं, और उस हिसाब से इनकी सहायता से हम उत्तर लिखने का प्रयास करते हैं। हम अपने पैटर्न, अपनी टेक्निक, अपनी कला पर ध्यान देते हैं। तो चलिए आइए शुरुआत करते हैं इस चैप्टर का। और इस चैप्टर में जो है सबसे पहली बात जो हम बात करेंगे वो है चुंबक। ये चुंबक होता क्या है? देखिए, पिछले चैप्टर में हम लोगों ने क्या किया था कि पिछले चैप्टर में हम लोगों ने जब ओस्टेड का प्रयोग देखा या फिर बायोसेवर्ट का नियम जो है देखा, उस समय हम लोगों ने देखा था कि एक गतिमान आवेश है और जिसके कारण चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है और वो चुंबकीय क्षेत्र जो है एक चुंबकीय नीडल को या कंपास को प्रभावित करता है। अब हम जो है प्राकृतिक चुंबक और परमानेंट चुंबक की ओर जा रहे हैं। हम लोगों ने एक चुंबक को परिभाषित किया। चुंबक एक चुंबकीय पदार्थ से बना हुआ इस प्रकार का टुकड़ा है जिसमें जो है जिसके आसपास यदि हम कोई दूसरा चुंबक या मैग्नेटिक नीडल या फिर गतिमान आवेश लाएंगे तो वो इसके द्वारा लगाए गए बल से प्रभावित होगा। अब चुंबक के पास में कुछ महत्वपूर्ण चीजें होती हैं, जैसे कि सबसे पहले चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय ध्रुव। तो चुंबकीय ध्रुव क्या होता है भाई? एक चुंबक के किसी भी एक हिस्से में जो है एक हमको ऐसा बिंदु मिलने वाला है जिस बिंदु पर हमें चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता सर्वाधिक प्राप्त होती है। इसके साथ साथ जब हम यहाँ पर मैग्नेटिक नीडल यानी कि चुंबकीय कंपास लाते हैं तो चुंबकीय कंपास यहाँ पर ऊर्ध्वाधर स्थिति में नजर आता है। ऐसी स्थिति में हमारे पास में किसी भी एक चुंबक में दो ध्रुव पाए जाते हैं। एक को हमने उत्तरीय ध्रुव और दूसरे को दक्षिणी ध्रुव का नाम दिया है। अब अगली बात कहते हैं चुंबकीय अक्ष। चुंबकीय अक्ष जो है क्या है? चुंबकीय अक्ष वो काल्पनिक रेखा है जो उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाती है। मतलब एक काल्पनिक रेखा ले लेंगे जो दोनों ध्रुवों को मिलाती है, तो इस काल्पनिक रेखा का नाम चुंबकीय अक्ष रख दिया जा सकता है। अगली बात क्या है? चुंबक की प्रभावी लंबाई। देखिए क्या होता है कि चुंबक हम लोगों को इसके जो है चुंबकीय ध्रुव इसके बिल्कुल सिरे पर नहीं बल्कि इससे जो है थोड़ा सा कम दूरी पर दिखाई देता है, मतलब थोड़ा अंदर की ओर। तो चुंबक की चुंबक की प्रभावी लंबाई अगर हम टू एल मान लेते हैं, इसकी लंबाई प्रभावी लंबाई टू एल मान लेते हैं, तो वो भौतिक चुंबक से थोड़ा सा छोटा होता है, लगभग पाँच बटा छः हिस्सा इसकी लंबाई होती है। मतलब यह अगर छः सेंटीमीटर का कुल चुंबक है तो आपको चुंबक की प्रभावी लंबाई पाँच सेंटीमीटर दिखाई देने वाली है। <clears throat> इसके बाद में हम बात करेंगे चुंबकीय याम्योत्तर की। मान लेते हैं मैंने आपको एक उदाहरण दिया, तो हम लोगों ने क्या देखा, हम लोगों ने देखा कि हमारे पास में एक हमारे पास में एक चुंबक है, इस चुंबक में यहाँ पर आपको जो है दक्षिणी ध्रुव और यहाँ पर आपको उत्तरीय ध्रुव नजर आता है। इन दोनों ध्रुवों को मिलाने के लिए हम लोगों ने एक रेखा खींच दी तो वो हो जाएगा चुंबकीय अक्ष। अब चुंबकीय अक्ष से गुजरने वाला कोई सा भी प्लेन, कोई सा भी प्लेन जो चुंबकीय अक्ष से गुजरता है उसे हम चुंबकीय याम्योत्तर कह सकते हैं। इसका मतलब है कि एक ही चुंबक में अनंत रूप से जो है हमें चुंबकीय याम्योत्तर नजर आएगा। अब चुंबकीय याम्योत्तर का जो है की कल्पना कैसे की जाए, तो चुंबकीय याम्योत्तर की कल्पना इस तरीके से कर लो कि मान लो कि मैं जिस जगह में खड़ा हूं उस जगह में ये एक चुंबक है, ये स्क्रीन एक चुंबक है। अब इस स्क्रीन के एक चुंबक में <coughs> अगर हम लोगों ने मान लिया कि ये हमारा उत्तरी ध्रुव है और ये हमारा दक्षिणी ध्रुव है, तो इन दोनों को मिलाने के लिए जो है हम एक रेखा खींचेंगे और इस काल्पनिक रेखा का नाम मैंने चुंबकीय अक्ष रख दिया। अब ये जो सरफेस आपको नजर आ रहा है, ये जो प्लेन नजर आ रहा है, ये प्लेन जो है ये इस अक्ष को काटते हुए गुजरता है, तो हम मान सकते हैं कि ये एक चुंबकीय याम्योत्तर है। और इसी प्रकार से हम लोग इसी अक्ष से गुजरने वाली किसी दूसरी रेखा, जैसे कि दूसरे प्लेन या दूसरा सतह, जैसे कि ये, तो इसे भी अगर हम यहाँ रखते हैं तो ये चुंबकीय याम्योत्तर भी ही कहलाएगा। तो इस तरीके से हम लोगों ने चुंबकीय याम्योत्तर के बारे में जानकारी इकट्ठा कर ली। अब आगे देखते हैं कि चुंबकीय, अब ये उदासीन रेखा क्या होती है। भाई यहाँ पर जब हम लोग जो है <coughs> चुंबक को रखते हैं तो पृथ्वी भी चुंबक की भांति व्यवहार करती है और इसलिए एक ऐसा बिंदु हमें दिखाई देता है जहां पर मैग्नेटिक कंपास यानी कि चुंबकीय कंपास रखने पर उसका कांटा किसी भी दिशा में ठहर सकता है। और उसका कारण क्या है? उसका कारण है भूचुंबकत्व का इस चुंबक के चुंबकत्व को कैंसिल कर देना। तो वह बिंदु जहां पर एक चुंबकीय कंपास किसी भी दिशा में ठहर सकता है वह उस चुंबक के लिए क्या होगा, एक उदासीन बिंदु कहलाएगा। <coughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। हम लोगों ने चुंबक के गुणधर्म के बारे में व्याख्या करनी है। तो चुंबक के गुणधर्म क्या-क्या होते हैं, कौन-कौन सी खासियतें होती है चुंबक में। इसमें सबसे पहली बात है कि चुंबक हमेशा एक द्विध्रुवीय होता है। मतलब जिस तरीके से हम लोगों ने आवेश देखा था तो हम एक परमाणु को हमेशा उदासीन देखते थे और उस परमाणु से यदि हम लोगों ने इलेक्ट्रॉन निकाल लिया तो वह धनात्मक आवेशित, और यदि उसमें एक इलेक्ट्रॉन डाल दिया तो वो ऋण आवेशित हो जाता था। ऐसा एक चुंबक के साथ में नहीं होता है। इसका मतलब यह है कि यदि आप एक चुंबक तोड़ते हैं और उसके दो टुकड़े हो जाते हैं तो दोनों ही दोनों टुकड़ों में आपको उत्तरी और दक्षिणी दोनों ध्रुव हमेशा नजर आएंगे। मतलब यह है कि चुंबक हमेशा द्विध्रुवीय होता है और उसमें एकांक ध्रुव की कल्पना नहीं की जा सकती।
उसके बाद में आरोपित बल, चुंबक, एक चुंबक जो है वो दूसरे चुंबक पर जो है आरोप, बल आरोपित करता है और इस आरोपित बल को जो है हम आकर्षण और प्रतिकर्षण दोनों रूप में देखते हैं। तो समान ध्रुवों में आकर्षण, सॉरी, समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण और विपरीत ध्रुवों में आकर्षण होता है। अगली बात है कि दिशा सूचक, यदि पृथ्वी पर चुंबक को स्वतंत्रता पूर्वक लटका दिया जाए तो चुंबक हमेशा एक नियत दिशा में लटकता है या ठहरता है। ये हमेशा कहाँ होता है? ये जो है उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव की दिशा में आके ठहर जाता है। तो ये उत्तरी दक्षिणी ध्रुव के याम्योत्तर में आकर ठहरता है और इसलिए हम चुंबक को दिशा सूचक के रूप में भी उपयोग में लाते हैं। अगली बात क्या है? एकांक चुंबकीय ध्रुव। एकांक चुंबकीय ध्रुव हम लोगों ने देखा है कि चुंबक जो है मतलब चुंबकीय प्रभाव एक गतिमान आवेश के कारण जो है उत्पन्न होता है और हम जो है यहाँ पर चुंबकीय भाई बायोसेवर्ट का नियम ले लें या जो है हम दाएं हाथ का नियम ले लें तो हर जगह जो है हमें चुंबकीय ध्रुव के चुंबकीय बल रेखाओं की दिशा निकालने का तरीका पता है। और इस प्रकार हम देखते हैं कि कहीं पर भी हमें एकांक चुंबकीय ध्रुव प्राप्त नहीं हो सकता। ध्रुव हमेशा मतलब चुंबक हमेशा द्विध्रुवीय रूप में ही दिखाई देता है। आगे देखेंगे कि जिस प्रकार से आवेशों के लिए कूलम का नियम हम लोगों ने देखा है, उसी प्रकार से कूलम का नियम चुंबकत्व के लिए भी है। अब यहाँ पर हमें पहले सबसे पहले कल्पना करनी पड़ेगी। हम लोगों ने मान लिया कि हमारे पास में एक एकांक चुंबकीय ध्रुव है। अभी अभी मैंने यहाँ पे बताया कि एकांक चुंबकीय ध्रुव की कल्पना नहीं की जा सकती, मतलब ये नहीं होता है, लेकिन फिर भी गॉस के प्रमेय को जो है कूलम का नियम इसके जो है उपयोग के लिए हम लोगों ने कल्पना की कि एकांक चुंबकीय ध्रुव है और उसके आसपास यदि कोई दूसरा एकांक चुंबकीय ध्रुव तो इसका नाम रख देते हैं M1 और इसका नाम रख देते हैं M2। ये क्या है? ये चुंबकीय ध्रुव का प्राबल्य है। जैसे आवेश के साथ में क्या होता है कि उसका परिमाण होता है, उसी तरीके से ध्रुव का ध्रुव प्राबल्य होगा। तो M1 और M2 यदि ध्रुव प्राबल्य है तो इनके बीच में लगने वाला बल दोनों ध्रुव प्राबल्य के परिमाणों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होगा और ये इनके बीच की जो दूरी है d या फिर इनके बीच की जो दूरी है r, इसके व्युत्क्रमानुपाती होगा इसके वर्ग के। इन दोनों को जोड़ दें तो हमको मिलेगा F अनुक्रमानुपाती M1 M2 और बटा R का वर्ग। अब क्योंकि यहाँ पर जो है ये अनुक्रमानुपातिक नियतांक है तो यहाँ पर अनुक्रमानुपाती चिन्ह हटाकर बराबर का चिन्ह लगाने के लिए हमें नियतांक लगाना पड़ेगा और F हो जाएगा F बराबर mu naught by four pi और यहाँ हो जाएगा m1 m2 बटा r का वर्ग। ये बिल्कुल वैसी ही बात है जैसा हम लोगों ने स्थिर विद्युत के मामले में देखा हुआ है। अब ये जो है m naught mu naught mu naught बटा फोर पाई, ये क्या है? अनुक्रमानुपातिक, मतलब ये ये अनुपातिक नियतांक है। और इसे हम किस नाम से जानते हैं भाई? आवेशों के मध्य जो होता है उसे हम क्या कहते हैं? परमिएबिलिटी, परमिटिविटी, ठीक है। और यहाँ पर इसको बोलते हैं परिमेयकता या परमिएबिलिटी। और ये जो है इसका मान 10 के घात ऋण सात होता है। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है इसका जो है डायमेंशनल एनालिसिस करके कि इस mu naught by four pi या फिर सिर्फ म्यू नॉट की बात करें तो इसका जो है एम एल टी के फॉर्म में इसकी विमा ज्ञात करके आपको बताना है, इसकी इकाई क्या होगी ये बताना है। तो आप जल्दी से कमेंट सेक्शन में मुझे ये बताइए, मुझे बहुत खुशी होगी। और जो भी सबसे पहले इस इसकी विमा सही सलामत निकाल के मुझे बताएगा, आपके उस कमेंट को मैं ज़रूर हार्ट दे दूंगा, लाइक they दूंगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे और अब जो है हम जो है चुंबकीय क्षेत्र और उसके गुण धर्मों के बारे में अगले वीडियो में बात करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।